नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी BA 1st year के छात्र हैं और उनको आने वाले दिनों में 2nd semester की परीक्षा देनी है और उनका सब्जेक्ट हिंदी है, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि इस वीडियो में वही सारे क्वेश्चन आपको बताने वाला हूँ जो आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा पूछे जाने के चांस हैं, यानी कि हाई चांस हैं आपकी परीक्षा में आने के। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। ठीक है, चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दूँ ये सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बेस के हैं, बहुविकल्पीय बेस के हैं। जिन भी यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं बहुविकल्पीय यानी कि ओएमआर सीट पर परीक्षा होने वाली है, वही छात्र देखें वीडियो को। और कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ लिखित होंगी तो उसके लिए मैंने वीडियो बना दी है, अगर उन छात्रों ने नहीं देखी तो जाके देख सकते हैं। ठीक है, फिलहाल आप सभी को मालूम होना चाहिए कि जो 2nd semester में हिंदी का जो पेपर हो रहा है, इसमें जब सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं वो कार्यालय हिंदी से जुड़े पूछे जा रहे हैं और कंप्यूटर से जुड़े क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन तो बहुत सारे होते हैं आपके सीरीज़ में, क्वेश्चन बैंक में, इंटरनेट पे, लेकिन उसमें से कौन से पढ़ के जाना है, कौन से आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा चांस है आने के, वो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। जो सबसे ज़्यादा हाई चांस रहेंगे आपकी परीक्षा में आने के, वो मैं आपको टिक भी करा दूंगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का कि कार्यालयी भाषा, देखिए यहाँ पर थोड़ा आपको कम सही नहीं दिख पा रहा होगा क्योंकि जो, अ, क्वेश्चन है ये थोड़ा ब्लर है, तो मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा, आप लोग उससे समझिएगा। ठीक है, आ, पहला प्रश्न है कि कार्यालयी भाषा का उद्देश्य क्या है। ठीक है, तो उसका उद्देश्य मुख्य है हिंदी का प्रचार प्रसार करना, या फिर हिंदी को सम्मान दिलाना, या फिर बी नंबर है देश की राष्ट्रभाषा सुनिश्चित करना, या फिर है ये सभी। तो जो कार्यालयी भाषा है उसका जो मुख्य एम है या मुख्य उद्देश्य है वो सारी चीज़ें हैं, प्रचार प्रसार भी करना, राष्ट्रभाषा सुनिश्चित भी कराना और हिंदी में, ठीक है, सम्मान दिलाना। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं उद्देश्य इसका कार्यालयी भाषा का, इसलिए यहाँ पर ये सभी सिलेक्ट होगा, यानी कि ऑल ऑफ these. Okay, समझ में आ गया। अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी के क्षेत्र में अधिकारों को किस नियम के अंतर्गत स्पष्ट किया गया है। तो आपको ऑप्शन मिल ही जा रहे हैं, राज्य भाषा नियम, और आपको यहाँ पर सन भी दे दिया गया है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा, हो जाएगा राजभाषा नियम 1955। ओके, तो ये जो क्वेश्चन है ये भी हाई लेवल का है, ये इंपॉर्टेंट है, आ भी सकता नहीं भी आ सकता है, लेकिन जो पहला क्वेश्चन वो हाई लेवल का है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि कार्यालयी हिंदी को कार्य पद्धति के अंतर्गत आती है। कार्यालय हिंदी की कार्य जो है उसकी पद्धति है वो किसके अंतर्गत यानी आती है, वो आप लोगों को बताना है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, लेकिन आपकी परीक्षा में इस क्वेश्चन के आने की ज़्यादा चांस नहीं है, लेकिन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बता दूं, हो जाएगा ये सभी। तो उसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें आती हैं, इसलिए यहाँ पर ये सभी सिलेक्ट किया गया है। ओके, आप क्वेश्चन नंबर अगला है कि का क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले राज्यों में सरकारी कामकाज की भाषा होगी? तो इसमें से आपको ऑप्शन दे देंगे, हिंदी होगी, अंग्रेजी होगी, क्षेत्रीय होगी या फिर ये सभी होगी। तो का क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले राज्यों में सरकार की जो कामकाज की जो भाषा होगी वो हिंदी होगी, ठीक है। ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। ये भी आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि क्षेत्र खा नंबर है कि खा क्षेत्र के राज्य कार्यालय पत्र व्यवहार में किस भाषा का उपयोग कर सकते हैं? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, तो वहाँ पर आप भाषा का यूज कर सकते हैं हिंदी और अंग्रेजी, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं का आप प्रयोग कर सकते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर बी सिलेक्ट हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पद सोपान निम्न किस शब्द का हिंदी रूपांतरण है? जो ठीक है पद सोपान है वो किसका यहाँ पर रूपांतरण है? हाँ, ठीक है, यहाँ पर लिखा है, ठीक है, ऑप्शन आपको एक मिल जाएगा हायरार्की, बी नंबर है कंट्रोल, सी नंबर है डिजायर और डी नंबर स्टेटस। तो छः नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, हायरार्की, ओके, ए नंबर, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है सात नंबर कि शक्ति हस्तांतरण का सिद्धांत किसी राज्य के सुशासन का कैसा स्वरूप है वो आपको बताना है। तो जो शक्ति, ठीक है, हस्तांतरण है सिद्धांत जो है वो, ठीक है, वो राज्य का एक कैसा रूप है, वो एक आदर्श रूप है, ठीक है, आदर्श रूप है, आइडियल, ठीक है, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा, आदर्श रूप है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आठ नंबर की संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है, ठीक है, किस अनुच्छेद में आपको बताया गया, याद रखिएगा ये हाई लेवल का प्रश्न है, आपकी परीक्षा में आ सकता है, 90% चांस है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 343, ठीक है, 343 अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है या फिर इसके बारे में बताया गया है, ठीक है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न है कि हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हाई लेवल का है, ये आपकी परीक्षा में देखने को ही मिलेगा, 100% है। तो ये जो है वो चौदह दिसंबर सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, चौदह सितंबर को, तो आप लोग याद रखिएगा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या, यानी कि जो भारतीय संविधान की जो आठवीं सूची जारी हुई है उसमें जो भाषाओं की संख्या वो कितनी है? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, बाईस भाषाएं हैं, ठीक है, बाईस याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है कि अनुच्छेद 345, 346, 347 में, ठीक है, किससे संबंधित प्रावधान है? ऑप्शन आपको दे देंगे राजभाषा, राष्ट्रभाषा और प्रादेशिक भाषा और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको मालूम हो गया होगा, राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, प्रादेशिक भाषा। अगला प्रश्न है कि निम्न, ध्यान दीजिएगा, किन अंकों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली? तो रोमन को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रमाणित किया गया, मान्यता मिली, सर्टिफाइड है, ठीक है, मान्यता प्राप्त है, तो इसलिए राइट आंसर रोमन हो जाएगा। याद रखिएगा, आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है प्रश्न। अगला प्रश्न है कि भारतवर्ष में कि में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, बात हो रही भारतवर्ष में, ठीक है, तो यहाँ पर हम रखेंगे राजभाषा में, ठीक है, राजभाषा वर्ग में। ओके, अगला प्रश्न है चौदह नंबर की भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, तो इसका जो उल्लेख है वो 343 और 351 तक है, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि राजभाषा विभाग द्वारा वेबसाइट पर उपलब्ध कराई गई पुस्तक पुस्तकें हैं क्या हैं, आपको बताना है। तो ऑप्शन एक मिल जाएगा हिंदी प्रबोध, लीला हिंदी प्रवीण, सी नंबर लीला हिंदी प्राज्ञा। तो आपको मैं बता दूं, राजभाषा विभाग द्वारा वेबसाइट पर जो उपलब्ध कराई गई पुस्तक है, ठीक है, वो इनमें से सभी हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर डी सिलेक्ट हो रहा है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी आपकी परीक्षा में आने के चांस है बहुत ज़्यादा, हाई चांस, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों हम। अगला प्रश्न है कि, ठीक है, यहाँ पर ब्लर दिख रहा है, फिलहाल आप इसे इग्नोर कर दीजिए, जो आपको एकदम सटीक दिख रहा है उस पर आइए, ठीक है। यहाँ पर हम आ जाएंगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन पे। ये लिखा है कि राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? तो आपको याद रखना है, बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो राजभाषा आयोग का जो गठन है वो सन 1955 में किया गया, इसलिए राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, याद रखिएगा 1955, ठीक है, राजभाषा आयोग का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है बाईस नंबर कि भारत के कानून विधि मंत्रालय में राजभाषा विभाग की स्थापना स्थापना कब की गई? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, 1975 में इसकी स्थापना या फिर निर्माण कार्य किया गया था, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए, याद रखिएगा 1975, ठीक है। अगला प्रश्न आपको देखने को मिल रहा होगा कि वर्ष 1955 में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम जो, ठीक है, राजभाषा के जो अध्यक्ष थे उनका जो नाम था वो था बीजी खेर, याद रखिएगा बीजी खेर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी ये। अगला प्रश्न है कि संविधान लागू होने के कितने वर्ष बाद प्रारंभिक प्रावधानों के प्रारूप सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में अंग्रेजी समाप्त हो जानी चाहिए थी?
पंद्रह वर्ष में। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं आपकी परीक्षा में नहीं भी आ सकता है ये प्रश्न। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय सरकार के सभी कार्यालयों में हिंदी में काम करने का आदेश था। ये भी इतना इंपॉर्टेंट इसे भी क्लोज कर दीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति द्वारा अंग्रेजी को सह राजभाषा के रूप में कब स्वीकृति प्रदान की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। और जनरली भी क्वेश्चन है। आठ जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि किस अनुच्छेद के नियमों का अनुपालन न किए जाने से हिंदी का विकास मार्ग अवरुद्ध हुआ? बहुत इंपॉर्टेंट और हाई लेवल का प्रश्न है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, ठीक है। इसमें इसका जो है वो अवरुद्ध हुआ था, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि अंग्रेजी को सह राजभाषा का दर्जा दिया गया, तो आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन मिल गए राजभाषा संशोधन विधेयक उन्नीस सौ सैंतालीस, सॉरी उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा, या फिर बी नंबर है राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा, या फिर अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो राइट आंसर आपको बता दूं हो जाएगा क्या, राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा राजभाषा संशोधन विधेयक उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा, ठीक है। ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस का। अगला प्रश्न है कि कार्यालयी भाषा किसे कहते हैं, वो आपको बताना। ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, तो कार्यालयी भाषा वो होती है, ठीक है, जिस भाषा में देश प्रदेश का कामकाज होता हो उसे कार्यालयी भाषा कहते हैं, ठीक है। या फिर राष्ट्र भाषा की कार्यालयी भाषा होती है जिसे सब लोग बोलचाल में प्रयोग ले लाते हैं, और डी नंबर उपयुक्त में से सभी। राइट आंसर इसका ये हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, जिस भाषा में देश प्रदेश का कामकाज होता हो। अगला प्रश्न है कि भाषा का प्रयोजन क्या होता है। आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं, विचारों का आदान प्रदान, संप्रेषण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको सिलेक्ट करना है डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, ठीक है, सॉरी उपयुक्त में से दोनों, यानी कि ए और बी दोनों। समझ में आ गया, ओके। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली के बारे में लिखना है। ये भी हाई लेवल का प्रश्न है, आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। शब्दकोश में संग्रहित शब्द, तो फिलहाल इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पारिभाषिक शब्दों का संग्रह, ठीक है, पारिभाषिक शब्दावली है, पारिभाषिक शब्दों का संग्रह, ठीक है, कलेक्शन, ओके। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्द आपको बताना है इसका अर्थ, ठीक है, एक निश्चित अर्थ नहीं रखता है, बी नंबर है एक निश्चित अर्थ रखता है, और सी नंबर लक्षण व्यंजना से उसका कोई भी अर्थ नहीं निकल सकता, और डी नंबर है उसका उपयोग सरकारी कामकाज में किया जाता है। फिलहाल इसका तो राइट आंसर हो जाएगा पारिभाषिक शब्द का हो जाएगा एक निश्चित अर्थ रखता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली की आवश्यकता होती है, ऑप्शन आपको दे दिए गए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप भी नहीं भी आ सकता, इसलिए क्रॉस कर दीजिएगा, ठीक है इसे। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण का अधिकार है केंद्रीय सरकार को, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली की आवश्यकता हुई है, किसके लिए हुई है, तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ये सारी चीज़ें, ठीक है, आवश्यकता है इन सभी चीज़ें के लिए राइट राइट आंसर यहाँ पर डी सिलेक्ट किया गया है, ठीक है, ओके। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली के स्रोत हैं कौन कौन, आपको बताना है कितने स्रोत हैं, एक हैं या फिर तीन हैं या फिर दस है फिर चार हैं। तो फिर आपको याद रखना है पारिभाषिक शब्दावली के जो स्रोत हैं उनकी जो संख्या है वो चार है, याद रखिएगा चार, सी नंबर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली बनाने का काम व्यक्तिगत तौर पर सर्वप्रथम आरंभ करने वाले व्यक्ति थे, तो आपको ऑप्शन दे देंगे, इसमें राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर रघुवीर द्वारा इसका सर्वप्रथम में प्रारंभ किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली तैयार करने वाली सरकारी संस्था कौन सी है, आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी नंबर कि वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली का अस्थायी आयोग, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक विधि शब्दावली तैयार करने वाली संस्था का नाम, ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं विधायी आयोग, ठीक है, संस्था का नाम है, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। ये हाई चांस है आपकी परीक्षा में आने के इस क्वेश्चन के, याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपनी, ध्यान दीजिएगा क्या लिखा है कि अपनी पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण में, ठीक है, शब्द लिया जाता है, किसका लिया जाता है, आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं, इसमें जो लिया जाता है भाषा का प्रयोग किया जाता है, शब्द लिया जाता है, वो संस्कृत, हिंदी तथा भारत की प्रमुख प्रादेशिक भाषाओं तथा अंतर्राष्ट्रीय भाषाओं से ये सारी चीज़ें उद्धृत हैं या फिर निर्माण में शब्द लिया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि एड्रेस, यानी कि यहाँ पर बताया जा रहा है कुल मिला के आप लोग कह सकते हैं पर्यायवाची, ठीक है। तो यहाँ पर एड्रेस जो है उसको हिंदी में क्या बोलते हैं वो आपको बताना है, ठीक है। आप सभी को मालूम होगा एड्रेस को पता ही बोलते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि असेंबल किसे बोलते हैं, ठीक है, असेंबल, तो असेंबल करते हैं जोड़ने को, सी नंबर राइट आंसर इसका हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ऑडियंस, ठीक है, दर्शक जो भी आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑडियंस का मतलब होता है दर्शक, ठीक है, दर्शक मतलब देखने वाले। अगला प्रश्न है, ठीक है, केयर, केयर का मतलब होता है देखभाल, ठीक है, देखना। तो आपको यहाँ पर राइट आंसर मिल जाएगा देखभाल और परवाह और सावधानी, तीनों चीज़ें उपलब्ध थी, इसलिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, याद रखिएगा ये सभी। अगला प्रश्न है कैपिटल, कैपिटल के बारे में बताना आप लोगों को पूंजी, ठीक है। तो यहाँ पर बी आपको दिख रही राजधानी, सी नंबर लिखी है मूल और डी नंबर लिखी है ए और बी दोनों। तो यहाँ पर राइट आंसर जो आपको हो जाएगा वो हो जाएगा ए और बी दोनों, इसलिए राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे हम डी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कंडीशन, कंडीशन मतलब होता है शर्त, दशा, स्थिति। तो कंडीशन में ये सारी चीज़ें पर्यायवाची बनती है, सारे शब्द आप कह सकते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है, ये सभी चीज़ें हैं। अगला प्रश्न है, ठीक है, कंपोजिशन, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है, लिखना, ठीक है, सम्मिश्रण प्रशमन, विश्लेषण। तो ठीक है, इसका जो अर्थ होता है वो होता है सम्मिश्रण, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, आपको देखने को मिल रहा होगा कि क्लियरेंस, क्लियरेंस का हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं, इसमें राइट आंसर हो जाएगा अनुमति, ठीक है, क्या राइट आंसर हो जाएगा, अनुमति। अगला प्रश्न है कि चेयरमैन, चेयरमैन को क्या बोलते हैं, अध्यक्ष बोलते हैं, सभासद बोलते हैं, ग्रामपति, प्रधान। तो चेयरमैन को अध्यक्ष बोलते हैं, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न जो है वो है जनरेशन। जनरेशन का मतलब क्या होता है वो आपको बताना है। तो जनरेशन का मतलब आप लोगों को मालूम है कि पीढ़ी होती है, ठीक है, कितनी पीढ़ियाँ बीत चुकी हैं, ठीक है। आप लोग जब एजेड हो जाते हैं, फिर आपके बच्चे होते हैं, तो वो वही उसी के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है, पीढ़ी उसी को बोलते हैं। की, की मतलब क्या होता है, की मतलब होता है कुंजी, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि लिमिट, लिमिट का मतलब होता है कि मा, ठीक है, सीमा में या फिर मर्यादा, जो भी आप कह लीजिए, हद, ठीक है, लिमिट। तो इसमें सारे पर्यायवाची शब्द हैं, इसलिए ये राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि मैनुअल प्रायोगिक, उसके बारे में लिखना है। ऑप्शन आपको मिल गए पुस्तक, नियम पुस्तक, शारीरिक और प्रायोगिक। तो ये है जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा नियम पुस्तक, ठीक है। इसके बारे में फिलहाल मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जो जो मैंने हाई लेवल के क्वेश्चन थे वो जो मैंने पर्यायवाची बताई है आप लोगों को, जो एक इसका इंग्लिश था और उसका अर्थ है, ये सारा अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको काफ़ी मदद करेगा, ठीक है, आपकी परीक्षा में। ओके, तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि मैंने आपको बताए, हाई चांस है वो आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं, सबसे ज़्यादा चांस हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अगर आप लोग कहेंगे तो हम आपको Telegram और व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बस आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।